सो हेलो my friends, ये है BOYA की BY-M1 Mic, जो कि पहली नज़र में आप देखोगे तो लगेगा कि एकदम ओरिजिनल है, कोई डिफरेंस नहीं है। बॉक्स वगैरह हर एक चीज़ डिटेलिंग वगैरह अंदर की भी सारी चीज़ें भी दिखाता हूँ आपको। कहीं से भी आप अगर पहली बार इसको ख़रीद रहे हैं, पहली बार की बात कर रहा हूँ, फर्स्ट टाइम अगर आप इसको परचेज़ कर रहे हैं तो पता नहीं कर पाएंगे कि ये ओरिजिनल है या फिर फेक है।
क्या बात कर रहे हैं?
देख सकते हैं कि किस तरीके से यहाँ पे क्यूआर, सीरियल नंबर और बाकी सारी चीज़ें हैं, लेकिन भाई ये फ़ेक वाला है। हमने यहाँ पे दोस्तों फ़ेक वाला जो है ऑर्डर किया है, क्योंकि आपको यहाँ पे मैं अवेयर कर सकूँ कि मार्केट में चल रहा जो ये स्कैम है उसको दोस्तों यहाँ पे कम कर सकूँ एंड आपके पैसे बचा सकूँ। क्योंकि मार्केट में दोस्तों इसको भले ही हाफ प्राइस पे रखा जाता है, लेकिन कई सारे जो दुकान वाले होते हैं आपको ओरिजिनल साइट पे या फिर अमेज़ोन से आप परचेज़ करते हैं तो आपको 800 से या फिर 750 रुपये में ऐसे ही कुछ मिलता है। एंड यहाँ पे आप ऑफलाइन जो है परचेज़ करते हैं दो सौ दो सौ से लेकर पाँच सौ रुपये तक आपको यहाँ पे दोस्तों ले लिया जाता है आपसे। तो भाई इस वीडियो को प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करिएगा ताकि अवेयर हो सके अगर फर्स्ट टाइम उनका जो है मन कर रहा हो इस, इस वाले माइक को परचेज़ करने के लिए। इस वीडियो के ज़रिए दोस्तों आप एक नहीं कई सारे सिम्टम्स इसमें पा जाएंगे जो कि आपको यहाँ पे फेक एंड ओरिजिनल जो होते हैं उनमें दोस्तों डिफरेंस पता कर सकेगा। तो भाई सबसे पहला जो हमारा है ये बॉक्स, अगर मेरे पास तो अभी ओरिजिनल नहीं है बट यहाँ पे साइड में एक इमेज है, आप देख सकते हैं कि ओरिजिनल एंड यहाँ पे इसमें कंपेयर करते हैं तो इसका जो कलर है आप देख सकते हैं कितना फेड है। बाकी ये इसका जो डिसेंट है कलर जो आप साइड में देख रहे हैं। बाकी का और भी दोस्तों यहाँ पे सबसे पहला एंड फर्स्ट आप दोस्तों विजिबल कर पा रहे होंगे, यहाँ पे BOYA के ऊपर एक छोटा सा रजिस्टर मार्क वाला लोगो आप देख सकते हैं कि आर लिखा हुआ है। आपको ओरिजिनल वाले में ऐसा कुछ नहीं देखने के लिए मिलता है। सेकंड पे भाई आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारा जो क्यूआर कोड है आप देख सकते हैं कि ओरिजिनल वाला साइड में एंड जो हमारा डुप्लीकेट वाला है आप देख सकते हैं कि किस तरीके का यहाँ पे इसमें और इसमें किस तरीके का डिफरेंस है। बाकी का यहाँ पे एक स्क्रैच कार्ड दिया हुआ था जिसको मैंने नेल्ड कर दिया हुआ है, बट यहाँ पे देख सकते हैं कि कोई भी सीरियल नंबर नहीं होता है। बट आपके पास अगर ओरिजिनल है, पहली बात तो ओरिजिनल वाला जो क्यूआर कोड होता है वो छोटा होता है इसके कंपेयर में, एंड उसमें एक छोटा सा सीरियल नंबर लिखा होता है। उसको दोस्तों आप ये क्यूआर कोड अगर आप गूगल स्कैनर या फिर किसी से भी BOYA की ओरिजिनल साइट ओपन करते हैं तो वहाँ पे वेरिफिकेशन के लिए आता है। इसमें आप करते हो तो ऐसा कुछ नहीं होता है, ठीक। तो यहाँ पे तो फ्रंट में ही आपको दो चीज़ें देखने के लिए मिल जाएंगी, पहला तो आपका रजिस्टर मार्क वाला लोगो एंड दूसरा क्यूआर कोड में ही स्कैम करके रखा हुआ है इन्होंने। बैक साइड की बात करें तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो कंपनी ओरिजिनल वाली होती है वहाँ पे अपना एक स्लिप लगा के देती है जिसमें वो डिटेल कितना मतलब है सारी चीज़ें वो सभी लिख के देती है। आप अभी यहाँ पे ये सीरियल नंबर और ये सीरियल नंबर मैच करवाते हो तो ये आपको एकदम डिफरेंट डिफरेंट देखने के लिए मिलता है। आउट ऑफ the box की बात हो गया कि आप किस तरीके से पहचान सकते हैं। चलिए इनसाइड the box बात कर लेते हैं कि भाई आप माइक से कैसे पहचान सकते हैं कि माइक ओरिजिनल है कि माइक फेक है। तो यहाँ से चलिए इस बॉक्स को ओपन करता हूँ मैं बेसिकली।
भाई चाइनीज़ वाले क्या क्या कर देंगे आपको भी पता नहीं चलेगा। यहाँ पे ये पाउच है, आप देख सकते हैं कि BOYA की। भाई ये पाउच एकदम बिल्कुल same to same to copy है जैसा कि उसमें है, लेकिन यहाँ पे लेदर क्वालिटी आपको जो इसमें देखने के लिए मिलेगी, इसमें आपको थोड़ी सी शाइनी लेदर क्वालिटी है और यहाँ पे थोड़ी सी डल है। यहाँ पे एक चीज़ें और है जो कि और है बॉक्स में, क्या हम देख लेते हैं यहाँ पे। तो ये रहा भाई हमारा एक क्लिप जो कि कॉलर में लगता है एंड ये में भी कैमरे में लगता है, ठीक। तो ये दोनों चीज़ें आपको सेम ओरिजिनल एंड फेक वाले में सेम सेम मिलेंगी। एंड भाई हमारा यहाँ पे माइक है एंड चलिए आपको बताता हूँ कि आप माइक के थ्रू कैसे पहचान कर सकते हैं कि भाई माइक हमारा फेक है या फिर ओरिजिनल है। तो यहाँ से इसको हम निकालते हैं बाहर एंड आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो ब्रांडिंग वगैरह करी हुई है, आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ये जो स्ट्रिप दी हुआ है, आप देख सकते हैं कि BOYA सेम लोगो एंड बाकी सारी चीज़ें हैं इस पर एकदम। इससे आप वो डिटरमाइन नहीं कर सकते कि ये ओरिजिनल है या फिर फेक है। तो यहाँ पे भाई चलिए आपको बताता हूँ, इसकी एक अच्छी बात होती है कि ये छः मीटर का वायर, चाहे आप ओरिजिनल चाहे फेक कोई भी बाई कर रहे हो तो छः मीटर का वायर जो कि सफिशिएंट होता है मेरे ख्याल से, और काफ़ी ज़्यादा भी होता है। तो यहाँ पे भाई सबसे पहला चीज़ आपको तुरंत माइक जो आप अगर अनबॉक्स कर लिए और उसके बाद तुरंत आपको खोजना है, आपका ये जो कंडेंसर दिया हुआ है इस पर तुरंत आपको क्यू आर कोड जो है खोजना पड़ेगा। अगर नहीं है तो आपका माइक ओरिजिनल नहीं है, ठीक। अगर यहाँ पे क्यू आर कोड आप देख सकते हैं कि कहीं पे भी दूर दूर तक नहीं है, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कहीं पे भी क्यू आर कोड नहीं दिया है, तो यहाँ पे ये हंड्रेड परसेंट फेक वाला है। एंड भाई यहाँ पे और भी सारी चीज़ों के बारे में जान लेते हैं। आपको इन द केस यहाँ पे जो आप कंडेंसर ओपन करते हो तो यहाँ से चलिए ओपन करता हूँ मैं। तो यहाँ पे भाई हम इसको ओपन कर लेते हैं। यहाँ पे भाई आप देख सकते हो कि अभी ये जो बैटरी निकालने के लिए अभी देख सकते हैं कि किस तरीके से इसने कर दिया है। बाकी का ये होता है बैटरी को बाहर निकालने के लिए, आप देख सकते हैं कि जैसे ही मन तैसे इसको लगा दिया है ऊपर की साइड में। ये होता है कि इसको पहले ये जो अभी आप देख सकते हैं कि छोटी सी पट्टी लगी हुई है, ये अंदर होता है, उसके बाद से बैटरी लगाई जाती है ताकि इसको बैटरी को निकालने में आसानी रहे। तो आप देख सकते हैं कई सारे जो मतलब इसके जो कई सारे पीसेज होते हैं उनमें तो दिया भी नहीं होता है। ये जो पट्टी आप देख रहे हैं स्लिप वाली, इसमें दिया भी नहीं होता है। तो ये भी एक पहचान करने का तरीका है। तो इस तरीके से आप पहचान कर सकते हैं मेरे भाई। तो मैंने आपको जैसा कि बताया रजिस्टर्ड वाला जो यहाँ पे इन्होंने लगाया हुआ है आर वाला, उसी से आप पहचान कर सकते हैं कि आपका ओरिजिनल है या फिर फेक, वो काफ़ी ज़्यादा सही रहेगा। और बाकी का दूसरा आप यहाँ पे जो क्यू आर कोड है इसके थ्रू आप पहचान कर सकते हैं कि आपका जो ये माइक है वो ओरिजिनल है या फिर फेक है। बाकी अगर पहली बार ख़रीद रहे हो तो ये वीडियो ज़रूर अपने दोस्तों के साथ भेजना। अभी तक डिफरेंस तो आपको पता चल ही गया होगा। बाकी का और भी जो है वो आप BOYA की साइट पे जाना, वहाँ पे एक होता है आप साइड में यहाँ पे देख पा रहे होंगे, यहाँ पे क्लिक करना एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो आपका सोलह डिजिट का होता है नंबर, उस पर करोगे तो आपको यहाँ पे जो क्यूआर कोड दिखेगा वो सब आपको ऑथेंटिकेटिंग करके दिखाएगा कि आपका सही है या फिर मतलब जेन्युइन प्रोडक्ट है या फिर कौन सा प्रोडक्ट है, वो सब दिखा देगा। मैच नहीं करेगा तो वो फिर दिखाएगा नहीं। बाकी का जो यहाँ पे डिजिट होता है भाई, यहाँ पे आपको सीरियल नंबर देख सकते हैं कि दिया ही नहीं हुआ है, यहाँ पे एकदम ब्लैंक है, बिल्कुल कुछ नहीं दिया हुआ है। तो भाई ये था लगभग साढ़े तीन सौ रुपये का, शायद से ये कुछ दिन काम कर जाए तब तो ठीक है, नहीं तो पूरा वेस्ट ऑफ मनी रहेगा। एंड भाई ये छोटे-छोटे जो मार्केट में स्कैम चल रहे होते हैं, इनसे आप ज़रूर अवेयर रहिए, बच के रहिए, बस पैसा खा जाएंगे ये सभी और मिलेगा बस यही फेक वाला प्रोडक्ट आपको। तो भाई सस्ते के चक्कर में नप ना जाना आप सभी। तो इस वीडियो को इसी बात पे पक्का लाइक करो और सब्सक्राइब करो साथ में चैनल को। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। कोई क्वेरी हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ लेना।